एक साहित्यकार जब अपनी कलम उठाता है और ऊपर वाले के लिए कुछ शब्द लिखने लगता है तो क्या वो सिर्फ अपने धर्म से जुड़े ही शब्द लिख सकता है या फिर वो सीधा संवाद है जो साहित्य के जरिए निकलता है वहाँ?
देखिए, आवश्यक है कि ये समझना कि उसका अगर धर्म, अगर आप उसको धर्म कहना चाहते हैं, धर्म कहिए, उसके संस्कार कहिए, उसका मानवता, उसकी मानवतावादिता कहिए, आप जो चाहे कहें, उसका जुड़ाव एक सत्य से होता है। उसे चाहे वो चाहे सत्या सच्चा धर्म हो या उस, या वो उसकी सच्ची भावना मानवता के प्रति हो, उसमें कहीं एक जुड़ाव होता है जो एक इंसान को दूसरे इंसान से, एक प्राणी को दूसरे प्राणी से जोड़ देता है। फिर वो फर्क करना भूल जाता है। उसको दर्द सबका दर्द दिखाई देता है, उसको तकलीफ सबकी तकलीफ दिखाई देती है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कहीं ईश्वर का तत्व उसे दिखाई दे और वो इससे इनकार करे कि मैं ऐसा व्यक्ति हूं जो इस तत्व को नहीं देखूंगा या मैं अपनी आंखें मूंद लूंगा। अगर उसके अंदर सच्चाई का कण है तो उसकी आंखें नतमस्तक होंगी, उसके मन में आदर भाव होगा, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो। मैं इस बात को मानने से इनकार करता हूं कि अंदर उसके यदि सत्य उसके अंदर जो है आंदोलित हो रहा है तो वो परिलक्षित होगा और वो एक, चाहे आप उसे सजदे कहें, चाहे उसे प्रणाम कहें, लेकिन दिखाई देगा। और कहीं डीप डाउन वो एक ही सच्ची भावना होती है, उससे ज़्यादा बढ़ के कुछ नहीं होता।
तो उन प्रार्थनाओं का कुछ हिस्सा हम आपसे गुनगुनाते हुए सुन सकते हैं आज?
प्रार्थना सभी हैं, प्रार्थनाएं आगे करते हैं, अभी कुछ और करते हैं।
जी, इसी क्रम में मैं अब आती हूँ वहां पर जहां एक सत्रह साल के लड़के ने किताब लिखी थी, मैं और वो, अगर मैं गलत नहीं हूं तो।
जैसे मैंने लिखा था कि प्रभु चरणों में जाकर सारे दुख बिसराऊं, वो निष्पाप सरलता वापस दे दो मुझको। मां की गोदी में सर रखकर बह बह जाऊं, वो निष्पाप सरलता वापस दे दो मुझको। तो वो निष्पाप सरलता जो है वो चाहिए जीवन में, और वो किसी भी चीज़ की गुलाम नहीं है, वो कहीं भी कैद नहीं हो सकती। उस सत्य का दामन नहीं छोड़ना चाहिए कभी। वो निष्पाप सरलता, वो आंखों से छलकती हुई, और उसमें आपसे गलतियां होंगी, कुछ आप सही करेंगे, कुछ गलत करेंगे, पर अंदर अगर आपके मूल भावना आपकी अच्छी है तो इन सब के बावजूद वो नदी जो कई बार उछल कर गलत चट्टान से टकराती है, फिर वापस अपनी राह पे गुनगुनाती हुई निकल जाती है, उसकी तरह आप अपने मंजिल को पहुंच जाएंगे एक दिन।
जो कि आप इतने अ, भावनाओं से परिपूर्ण शब्द आपके जब निकलते हैं तो उसमें कोई ना कोई किसी न किसी प्रकार से जुड़ जाता है। आपको कभी कष्ट होता है उन गानों को देखकर, उन गीतों को सुनकर, जहां न कोई मतलब निकलता है, जैसे आंटी पुलिस बुला लेगी या ऐसी चीजें?
देखिए, पहली बात है कि हर हर तरह के व्यक्ति की अपनी अपनी सोच है, ज़रूरत है। मैंने पिछले वर्ष भी आपके सेशन में यहाँ पर कहा था कि आवश्यकता इस बात की है कि ऑडियंस जो है, जो सुनने वाले हैं, वो अब जो चीज़ उन्हें सुंदर नहीं लगती, उन्हें अपनी तरह से सही नहीं लगती, उसको रिजेक्ट करना भी शुरू करें। अगर आप ये दोहरे मापदंड नहीं चल सकते कि आप घर पे बर्थडे में उन्हीं गानों को चलाकर बच्चों के साथ डांस करें और दिन में आप उसको क्रिटिसाइज़ करें कि देखो ये तो ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ वुमेन है या जो भी कुछ आपके उसमें मापदंड है, ये दो नहीं चल सकते। अगर आप उसे रिजेक्ट करना शुरू करेंगे, और ज़रूरी है, और ख़ासकर हम जब महिलाओं की चित्रण की बात करते हैं तो मुझे लगता है शायद हमने इंसाफ नहीं किया, चाहे वो विजुअली हो या शब्दों के माध्यम से हो, कहीं ना कहीं हमने बहुत सारे लाइसेंसेस दिए हुए हैं, छूट दी हुई है। वो चाहे आप ह्यूमर के नाम पे बोलें कि मजाक था ये तो, लेकिन मुझे उस मजाक से परहेज़ है। देखिए, मैं फिल्मों के माध्यम में भी ये कहता हूँ कि सोचिए, अगर आप एक ऐसा सीन दिखा रहे हैं जिसमें एक महिला है, वो पुलिस की वर्दी पहनी हुई है और कैमरा लगातार उसके शरीर को इस तरह से दिखा रहा है कि वो सिर्फ एक वस्तु मात्र दिखाई दे, तो ये कितना बड़ा अन्याय है उस लड़की के साथ जो कितनी स्ट्रगल के बाद पहले पढ़ती है, उसके बाद पुलिस जैसे डिपार्टमेंट में जाती है, उसके बाद आपको सिर्फ वो शरीर दिखाई देती है। ये सोच जो है, इस पर कहीं ना कहीं मुझे आपत्ति है इससे।